बैंसोनिया जी सैकल को यहीं पे रोख लो यहीं पे रोख लो बोलो मोधी जी क्या बात है बताओ क्या बात है बैंसोनिया जी आप तो जानते ही हो कि 8 बजे तक स्कूल पहुचना ही पहुचना है आप तो सैकल से जा रही हो और मैं पैदल जा रहा हूँ आप तो 8 बजे तक स्कूल पहुंच जाओंगी लेकिन मैं पैदल ले स्कूल नहीं पहुंच पाऊंगा क्योंकि जिस स्कूल में अपना लोग पढ़ने के लिए जाते हैं वो स्कूल दो गाँ पार करके हैं कम से कम 5 किलो मीटर दूर तो मोधी जी ये मुझे क्यों बता रहे हैं ये सब तो मुझे पता है आप बताओ आपको क्या काम है आपने मुझे किसलिए रोका है बताओ बैंजोनिया जी तो कहने का यही मतलब है अगर आप अपनी सेकल पे मुझे पीछे बैटा के ले चलती ही उन्तों मैं टेम से स्कूल पहुंच जाता आपके साथ ही नहीं तो मुझे पैदल स्कूल जाने में बहुत बक्त लगेगा मोदी जी मैं अपनी नई सैकल पे तो आपको नहीं बैटा सकती आप देखी सकती हो आपको पता भी है मैंने अभी कुछी दिन हुए नई सैकल खरी दी है और इस नई सैकल को मैं सही तरीके से चलाना भी नहीं जानती तो इस नई सैकल पे मैं आपको नहीं बैटा सकती बेंजुनिया जी आप तो अजीब बांद कर रही हो आपकी क्या सैकल हमेशा नहीं रहेगी और नई सैकल पे मुझे बैटाने सी क्या हो जाएगा पुरानी हो जाएगी चलो कोई बात नहीं है आप बहाने बना रही हो अपनी सेखल पर नहीं बैठाना चारही हो मत बैठा लो इसकूल तो मैं पहुची जाओंगा किसी भी तरीके से पहुचू अरे लानू जी आ गए लानू जी अपनी सेखल मुझे बैठा लेंगे लानू जी रुक जाओ अपनी स यह सेगल इतनी पुरानी है कि अंग्रेजों के जमाने की सेगल है यह सेगल मुझे तो बड़ा मुझिल से लेके चलती है और इसके उपर मैं अगर एक किलो बजन भी रखता हूँ इसकी हवा फुस्त से निकल जाती है तो मोधी जी मैं इस पुरानी सेगल पर आपको तो अपन के लिए चलूं कोई मात नी माया बदी जी कहा से कबूतर कासे तो कलकalam भी होता है कवसे कबूतają यो बढ़ाते हो आप ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती लानू जी तुम बाते जाता करती हो इसलिए हमेशा दस में से माइनस दो नंबर लाती हो तो मुझे दस में से माइनस दो नंबर मिलते तू है मुझे दस में से पूरे माइनस दस नंबर तो नहीं मिलते मुझे इस इसका मतलब मैं पढ़ने मैं अच्छा हूँ लेकिन भी आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया का से कबूतरी क्यों होता है का से कलकत्ता क्यों नहीं होता है और कब तक हमें इस बेड़ के नीचे बैट डाल के पढ़ाते रहोगे ही इस तो पूरी सौरबे महीना लेते हो ला चाहिएधन आप हमें बारिष में पढ़ाते रहे और आप ब्लैक बोल्ट में लिखते बारिष में भीक के बन कुछ जाता था कि इसलिए एक बिल्द बनवालो उसे il Analytese में पढ़ाया करना यहां नीचे पेड़ के नीचे बैट कर पढ़ने में मज़ा नहीं आता प्रावॉ और बिल्डिंग में पढ़ने की बात करती हो ये एक गरीब स्कूल है और इसमें पढ़ने वाले भी सब लोग गरीब है तो इसी तरीके से पढ़ते रहो जैसे बैट के पढ़ने हो लेकर मोधी जी अभी तो आप कह रहे थे कि लोन के लिए मैंने एपिलिकेशन डाली है लोन पास होने वाला है अरे बोतो मैं मजाग कर रहा था तुम्हारा दिल रखने के लिए यही पेड़ के नीचे पढ़ते रहोगे तुम हमें सा पता नहीं आज अगलेस पढ़ने के लिए क्यों नहीं आया अरे अगलेस आ गया अगलेस इतनी लेट कैसे आयों पढ़ने के लिए मोधी जी अगर मैं जल्दी आ जाता तो जल्दी भी ऐसी कौन सी चीज आप मुझे पढ़ा देते आपने कांसे कबूतरी पढ़ाया होगा कांसे कानपुर धोरी पढ़ा दोगे तुम अगलेस टीजर से इस तरीके से बात करते जाके नीचे जमीन में बैटो बैटी अगलेस पढ़ा तो मैं कांसे कबूतरी रहा था लेकिन मोधी जी आप तो कह रहे थे इस महीने बैंच ले आओगे बैंच पे बैट के पढ़ाया करोगे मोधी जी क्या करें अपना लोग भी खेतों पर चलें बहुत दिन हो गए यहां पर बैटे बैटे देखो राहूल भाई अभी खेतों की तरफ जा रहें और एक दो दिन पहले बारिस भी अच्छी हुई है अगलेस अभी नहीं अभी नहीं कुछ दिन इंतजार करते हैं उसके आठ चलेंगे क्योंकि अभी अपना लोग खेतों पर जाएंगे तो अभी तो बहुत पानी होगा थोड़ा बहुत पानी सोग जाने दो फिर खेतों पे चलेंगे खेतों की जुताई करने के लिए और राउन क्या आना कैसे चलती है खेतों की तरफ मोधी जी हमें तो काम करना परता है इसलिए सुबही खेतों फिर चलतेते यहाँ पर घर के कोने पर बैटने से क्या भाइदा जितनी जादा खेतों में मेनत कर लेंगे उतना ही जादा आनाज उप जाएगा खेतों में अगलेस खेतों तुम ठीक रहे हूं लगता है अपना लोगों को भी काम पर चलना चाहिए बो देखो लालू जी चले आ रहा है सिर पर टोकरी में तीन कद्दू लेकर अपने गाओं के सबसे सफल किसान है लालू जी हमेशा इनकी फसल अच्छी होती है और लालू जी कहा जा रहे हो एकात कद्दू यहाँ पर हमें दे जाओ मोधी जी पूरा एक भी का खेत में तीन कद्दू की पैदाबार हुई है और उसमें से भी एक कद्दू आप मांग रहे हो यह बात मुझे अच्छी नहीं लगी अरे मोधी जी तुम्हारे खेत तो इतने बड़ी आए अगर तुम सही तरीके से मेनत करो तो तुम्हारे खेत में भी तो कापी कद्दू की पैदाबार हो जाएगी लेकिन तुम तो पूरा दिन घर के कोने पर अगलेस के साथ बैड़े रहते हो और जुताई करने वाले हलो को आपने घर के ओपर टांग दिया है लानू जी बेबाल तुकी तो यह सीख हमें दूमत तुमसे एक कद्दू मांगा अगर कद्दू देना चाते हो तो कद्दू दे दू तुम गाओं के एक सफल खिसान हो तो मैंने तुमारी तोड़ी तारी भी करती तुम तो साथ में आस्मान भी चल गए अरे अभी खेती करने की उमर तोड़ी भागी जा रही है अभी आराम से थोड़ा आराम कर ले फिरकेती बाली करते रहेंगे क्यों अगलेज अगलेज बहुत तेज प्यास लगी है घर से जरा दही वाला सरबत बना के लाना मोधी जी कल सरबत मैं बना के लाया था अपने घर से आपके घर के कोने पर बैटे हैं घर में गुसो, दो सरबत इज़ बना के लियाऊ मजा आ जाएगा, एक इन पिलूँगा, एकाप पी ले ना अगलेज मोधी जी अगर तीन इंज़ बना के ले आएंगे दही का, तो एक मैं भी तो पिलूँगा मैं भी खेतों से आ रहा हूँ, बहुत तेज़ प्यास लगी है, मेरा भी गला तर हो जाएगा वालानू जी, एक कद्दू देने ही पा रहे हो, और सर्बत पीने की बात कर रहे हो तुमें एक सबल के सान हो, जाके मेनत करो, मजदूरी करो, और भाई लोगो वीडियो को लैक करो, चैनल को सब्सक्राब करो बैं सोनिया जी, आप सब लोग मिलके बाते चाता कर रही हो, काम कम कर रही हो अरे मैंने तुम सब लोगों को दान की रुपाई के काम पर लगाया है, लेकिन आप सही तरीके से काम करी नहीं रही हो ये बात मुझे बिल्गुल अच्छी नहीं लग रही है, आप इन लोगों की ठेकेदार हो, कम से कम आप तो काम सही करो जब देखो आप खड़ी भी मिलती हो सब लोग, अगर तुम सब लोग खड़े रहोगे, तो दान की रुपाई कैसे होगी देखो मोती जी, आगे देखो कितनी हम दान की रुपाई कर चुके, थोड़ी धेर भी खड़े होने के लिए नहीं देते हो एक तो ये धान की रुपाई करना बड़ा मुस्किल काम होता है, और आप खड़े ही रहते हो पास में, और जरासा भी हम कम काम करते हैं, तुरंत बीच में डोग देते हो तो बेंस जोनिया जी मैंने कौन सी गलत बात कही थी? मोती जी आपने गलत बात ही कहती, एक बात बताओ, पहले हमारा काम भी तो देखो, आम कितनी धान की रुपाई कर चुकी? अरे राबडी देवी जी अगर काम कर चुकी, तो पैसे भी तो ले रही हो मुझसे काम करने के, कोई फिरी में काम धोड़ी करोगी, और मैं कोई ना फिरी में पैसे देदूगा तुम्हें, बोदेगो इस मिर्ती रानी जी, माया बती जी से बात कर रही है, अरे मैं बात नह कर रही हूँ, मैं ये पूछ रही हूँ माया बती जी से, कि ये जो खेत बचा हुआ है धान की रुपाई के लिए, इस बचे वे खेत की धान की रुपाई आज हो जाएगी, या कन हो पाईगी, इस मिर्ती रानी जी अगर लगन से काम करोगी, तो इस पूरे खेत की धान की तुम सब लोग आज ही कर सकती हो। मोती जी हम सब लोग इंसान हैं, इंसान के तरह काम करेंगी, हम कोई मसीनरी थोड़ी है। आप तो ये चाह रहा है हो कि दस दिन का काम एक ही दिन में हो जाएं। और पूरा दिन काम करने के बोई 50 उर्पे दिन देती हो आप हमें द्यारी। माया बती जी 50 उर्पे कम है क्या, 50 उर्पे अगर सही तरीके से घर्च करो तो दो दिन का खाना घर्चा चलेगा। ममता दिदी आप तो काम करने में सब सही जादा पीजी हो। अगली बार अपनी खेत की रुपाई का ठेका मैं सोनिया जी को दुंगा ही नहीं पोती जी एक बात बताओ हम सब लोग इतने मन से काम करते हैं आपको काम कम क्यों लगता है और आप हमें काम से क्या निकालने की बात कर रहे हो अगले साल को हम आपके खेत में खुद काम नहीं करेंगी हमारी ठेकेदार सोनिया जी है सोनिया जी जहां पर काम करने के लिए ले जाएंगी हम तो बहां काम करने के लिए जाएंगे और अगली बार हमें गाओं में मजदूरी करने ही नहीं है हम सहर में काम करने के लिए जाएंगे और बाइलों को वीडियो को लेक करो चैनल को सब्सक्राइब करो